आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फेहराने से जदा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय फिरदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आखाओं की नाखवनी हस्ती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया मां का सिंदूर गया नन्हे नोनिहालों की लंगोटियां चली गई छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परंतु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादिगी राइफल से निकलने वाली गोली को ये तै करना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महोदे मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्यूंकि महोदे फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभव नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो भी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदै अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओ में उच्छाला जा रहा है हवाओ पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाद है आंतरिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 46 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्स में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की वेटी अपनी भाति सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुशकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने देंगे जिस कोख से अफजल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तम सिंग बन कर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो महोद है अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अपसोस है अपने देश की नहीं प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजी खोल दिये जा सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर कुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिंच जैभर